हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल तो आज की रेमीडी उन लोगों के लिए है जिनके बाल जड़ते हैं देखिए बाल हमारे सब के ही जड़ते हैं बट प्रोब्लम वहां आती है कि जब बाल जड़ने के बाद उस जगें पे दुबारा से बाल नहीं उगते हैं तो फ यूज करती हूं डेफिनेटली आप लोगों के लिए भी काफी असरदार ये रही की ठीक है बट इसको करना किस तरह से हैं जैसे मैं यहां पर बता रहे हूं बिलकुल उसी तरह से बनाना और उसी तरह से यूज करना तो रजल्स आपको डेफिनेटली देखने को मिलेंगी और इसमें जो भी चीज़े मैं यूज कर रही हूं आपको घर पे ही मिल जाएंगी और हो सकता है कुछ लोगों को ऐसा लगे कि इससे फ्रीजिनेस आपके हेर्स में आ जाएगी तो ऐसा कुछ भी नहीं है बट तरीका जो मैं बता रही हूं अगर आप उस तरीके से लगाऊ इसको नहीं लगाना है तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें करना क्या है इसके लिए हमें चोटा सा ओर जिए जो रैड ओनियों बहुत बढ़ा नहीं लेना में होता है Sulfur, Sulfur जो आपके hairs के जड़े है उनको मजबूत करता है और साथ ही साथ जो बल झड़ गए है, जहाँ पर जो folicles होते हैं, उनको मजबूत करता है और जो बल झड़ गए हैं, उनको फिर से उगाने में काफी help करता है ठीक है इसलिए हम onion का यूज करती है तो थोड़ा सा ही strong होता है but don't worry जिस तरह से मैं बता रही हूं उस तरह से लगाएंगे तो results अच्छे मिलेंगे देखी application का तरीका भी बहुत important होता है एसा नहीं है कि चीज़े पता लगे और जैसे तैसे कर लो तो कुछ इस तरह से आपने इसका juice निकाल लेना है बिल्कुल छोटा सा onion लिया था spoon से नहीं निकलेगा हाथ से अगर निकालेगी न तो काफी अच्छे से onion का juice निकल के यहाँ पर हमारे पास आ जाएगा तो हर बार जब आप यह onion juice बनाएंगे तो नया बनाना है इसको रख नहीं सकते हैं ठीक है और रात बर भी नहीं लगाना है एक से डेड़ चमच के आसपास या जादा जादा दो चमच बस इतना ही हमें चाहिएगा अब हमें चाहिएगा oil अगर आपने यह oil नहीं बनाया है तो प्लीज यह बहुत easy है और बहुत effective है खासकर इन सर्दियों में तो इस oil को जरूर बनाना यह मैंने आप लोगों के साथ share किया है तो इसी की लगभग दो चमच दो चमच onion juice दो चमच यह वाला oil ठीक है अगर यह नहीं बनाया है तो बना लीजिए नहीं तो सिरफ सरसो का तेल अगर आपके पास है तो वो भी आप इसमें एड़ कर सकती है और कुछ इस तरह से इसको mix अच्छे से करना है देखो जब यह mixing process ना इसको जब आप करेंगे अच्छे से तो बिल्कुल एक सार हो जाएगा उस point पे आपको आपको लगेगा कि हाँ oil जो है बिल्कुल ready है लगाने के लिए और इतना ही oil चाहिएगा चाहिए आपके hair की length growth कितनी भी हो आपने यही measurement लेना है तो किस तरह से लगाना है ये भी मैं आपको बताऊंगी तो सबसे पहले आप अपने hairs को comb कर लो जब भी oiling करते हो hair mask लगाते हो महंदी लगाते हो कुछ भी लगाए ना तो comb अच्छे से किया करो और hair growth में comb का भी बहुत effective role है तो क्या करना है आपको कि कम से कम दिन में जादा नहीं तो तीन से चार बार अपने hairs को comb किया करो ठीक है comb कर लिया अब हम अपने oil को इसमें application करेंगी application करके फिर से उसको अच्छे से mix कर लो तक अगर आपको वो अच्छे से लगता है कि mix नहीं हुआ है तो जैसे मैं दिखा रही हूं please इसी तरह से लगाना है आपने अपने partition करते जाना है और अपनी fingers कि help से जो की जड़े हैं न उन्में लगाना ett'ne जैसे लगाते जाना और हलके हलके हाथों से उसी टाइम जो है हलकी हलकी मसाज करते जाना नहीं तो क्योंकि ऑनियन जूस है ये एक पानी ही है और ये ड्राइ हो जाएगा बात में हम मसाज नहीं कर पाएंगे इसलिए जब भी मसाज करे अगर आपको हेरफोल बहुत है तक हिएगा बहुत जोर से नहीं रगड़तना है ठीक है और बहुत ज़्थ हेर फुलाइब गर्न साट के लिए बहुत जड़ के लिए बहुत जुरूरी है अगर हमारी roots मजबूत होंगी एक तो हमारे बाल जड़ेंगे नहीं इतने नहीं जड़ेंगे access में ठीक है और उसके साथ साथ अगर हमारे hair जड़ गई है और कहीं पे हमें लग रहा है कि growth अच्छी नहीं है तो उस area पे थोड़ा सा ध्यान हमने जादा देना है पूरे hairs पे प results आपको जादा नहीं न तो दो वीक में मिल जाएंगे दो वीक में application च्यार बार हो गया तो च्यार बार के application से ही आपको काफी अच्छा और बैटर फिल होगा जिन लोगों के hair like गंजेपन के जैसे हो चुके हैं वो लोग भी इसको ट्राइए कर सकते हैं क्योंकि ये आपके स्केल्प में जो क्या बोलते हैं उनको फिर से जगा देता है इसलिए बिल्कुल जरूरी है कि आप अपने स्केल्प पे रूट्स विध्यान दे बट बहुत ज्यादा नहीं रगड़ना एक्सेस नहीं रगड़ना है नॉर्मल हाथों से पूरे स्केल्प को अच्छे से रग हैं जर जाते हैं या spaced के साहरी कुल होने लगते हैं है उट जाते हैं तो इस तरहें से उस अरिया पर आपने हलके हलके हाथों से लगाना है और मसाज करनी है मसाज करेंगे तो काफी अच्छे सब्सक्रब्ड़ आप eviden權 कर ने हमार लाग पर मिलेंगे हमरा एक्छी जो बैलै बाल बांदे तो जो हमारी मांग दीरे बहुत चोड़ी होने लगती है मतलब बाल उटने लगते हैं तो उस एरिया में आपने अच्छे से ध्याम देना है और इसी तरह से करते करते आप देखोगी कि आपको जो जब मसाज करें ना तभी आपको फील होगा कि काफी अच्छा स बीजिए आप देखोगी कि चोटी चोटी बेबी हेर से वह ग्रो होना स्टार्ट हो गई है क्योंकि तो मेति और कोलूंजी का जो ओयल है वह यूज किया है वह अपने आप में एक काफी एफेक्टिव रेमीडी है बट उसके साथ हमने इस चीज़ को एड किया है तो और भी साफ्ड और साईनी हो तो एजो हो है प्राइन हे अगर आप यूस कर रहे है तो सर्सो का जो तेल है उसको आपनी कैया करना है अपनी लैंथ पे अपने हाथों पे लेनना है रब करना है ट्रल लेंद पर अच्छे से लगा इसके बाद एक और चीज दुद्धान रखने वाली है वो यह है कि जब आप हैड वोश करोगे तो टेफिनिटली आपको दो बार शैंपू करना पड़ेगा एक बार आप अपने स्केल्प पर अच्छे से मसाज करके शैंपू करना और शैंपू क करके यूज किया करूँ उसको वोश कर लेना उसके बाद फिर एक बार और शैंपू करना और आप देखोगे आपके बाल बहुत अच्छे से क्लीन हो गई हैं आपको किसी तरह कि कोई प्रेशानी देखने को नहीं मिलेगी बट वोश अच्छे से करना ठीक है ऐसा नहीं कि अच्छे से वोश नहीं करें हो तो आपके बाल और ज्यादा जड़ेंगी ठीक है यही थी आज की वीडियो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जूरू करना चैनल पर नहीं है तो